दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल रैट इन्फोवीज में दोस्तो आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ शाने भोबाल एक्सप्रेस ट्रेन की 121ग यह ट्रेन 10 गंटे, 55 मिनट में अपनी दूरी कवर करती है तोटल दूरी जो यह कवर करती है, वो है 701 किलोमेटर इस ट्रेन की एवरेश स्पीड है 50 किलोमेटर पर आर और इसके तकरेबन 10 स्टेशन है यह ट्रेन डेली ट्रेन है, हफते के सारे दिन चलती है अब बात करते हैं इसके टिकेट किराय की इसमें 1st AC, 2nd AC, 3rd AC, Slipper Class, Unreserved General Dibay available है 1st AC का किराया है 2515 रुपए, 2nd AC का किराया है 1490 रुपए, 3rd AC का किराया है 1050 रुपए, Slipper Class का किराया है 395 रुपए, Unreserved General Dibay का किराया है 212 रुपए यह updated किराया नहीं है दोस्तो, updated किराया जानने के लिए आप किसी भी railway की website पर जाकर एक पर जरूर confirm कर ले अब बात करते हैं इसके tim table और इसके station की, यह train हबीब गंच से हर रोज रात के 9 बचकर 5 मिनट पर एक नमबर platform से रवाना होती है दूसरा इसका station आता है बोपाल जंक्शन जहां पर यह 9 बचकर 15 मिनट पर रात को पहुंचती है और 5 मिनट के stop के लिए रुखती है इसका अगला station आता है विदिशा जहां पर यह रात के 9 बचकर 58 मिनट पर पहुंचती है और 2 मिनट के stop के लिए रुखती है इसका अगला station आता है दोस्तों वो है गंच बसोदा जहां पर यह रात के 10 बचकर 35 मिनट पर पहुंचती है और 2 मिनट के stop के लिए रुखती है ये अपने अगले स्टेशन जांसी जंक्षन पर पहंचती है एक बज़ कर 35 मिनट पर रात को और 10 मिनट के स्टॉप के लिए रुखती है अगला इसका स्टेशन आता है गवालियर जंक्षन जहां पर ये रात के 2 बज़ कर 55 मिनट पर पहंचती है और यहां पर इसका 5 मिनट का स्टॉप है इसका अगला स्टेशन आता है मौरेना जहां पर यह रात के 3 बच कर 25 मिनट पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है इसका अगला स्टेशन आता है कैंट जहां पर ये सुबह के 4 बच कर 33 मिनट पर पहुंचती है और यहां पर इसका 2 मिनट का स्टॉप है इसके बाद ये अपने आखरी स्टेशन हजरत निजाम अदिन पर पहुंचती है सुबह के 8 बचे और 6 या 7 नमबर प्लाटफॉर्म पर जाकर अपनी यातरा समाप्त कर लेती है इसी के साथ शाने भोपाल एक्सप्रेस ट्रेन की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लेज इसे लाइक और शेयर करना ना भूले धन्यावाद दोस्तों